वीडियो को मैं स्टार्ट करूँ उससे पहले एक चीज़ आप सब लोगों को क्लियर कर देना चाहता हूँ कि मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी से हूँ नहीं और वैसे भी मेरा खुद का अभी तक वोटर कार्ड भी नहीं मैंने निकाला है। तो लेकिन आज की वीडियो में जो चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ ये चीज़ें एक्चुअली ट्वेंटी टू ऑफ अप्रैल को न्यूज़पेपर में पब्लिश हुई थी। ट्वेंटी ऑफ अप्रैल को जो हमारे प्राइम मिनिस्टर है इन्होंने कुछ pharmacy sector के बारे में बातें कही थी। अनफॉर्चुनेटली उस टाइम पे मैंने ट्रैक नहीं किया था, लेकिन मैं हमेशा सर्चिंग में रहता हूँ कि कौन से टॉपिक के ऊपर आप सब लोगों के साथ बात की जाए। मुझे आर्टिकल फाइनली मिल गया, तो इस आर्टिकल के बारे में मैं सबसे पहले आपके साथ बात करने वाला हूँ कि इन्होंने pharmacy के बारे में एग्जैक्टली कौन सी चीज़ें कही है। सबसे पहले मेरा मेरा लैपटॉप ले लेता हूँ। तो स्क्रीन के ऊपर आपको ये स्क्रीनशॉट भी दिख रहा होगा। इसमें सबसे पहला पहली जो चीज़ है ये है कि on a Tuesday however he lauded the private sector for its spirit of innovation and enterprise with a special mention for India's pharma sector which has earned the country the image of being pharmacy to the world. जो कल मैंने बात कही थी सेम बात उन्होंने भी कही कि pharmacy of the world India is going to be. India बहुत सारी कंट्रीज़ के रडार पे है, स्पेशली pharmacy sector के तो बहुत बड़े रडार पर है। इसका रीज़न ये है कि यहाँ पे जो इतनी सारी कंपनीज है बहुत बड़ी है, बहुत बड़ा मार्केट है और एक्सपोनेंशियल ग्रोथ इसकी बहुत ज़्यादा आगे हो सकती है। लाइक उसके चांसेस भी है कि आगे आगे जाकर ये सेक्टर आगे बहुत अच्छा कर सकता है। Number two thing, as a COVID nineteen, uh, as a COVID nineteen cases increase, the country's pharma sector stepped up the production of the medicines, he added. देखो ये तो बहुत लाजमी बात थी, लेकिन हम सब लोगों के लिए इसमें से पॉजिटिव चीज़ें क्या है। अब देखो हम सब लोग अभी बड़े हो गए, ओके, तो कंट्री के कंट्री कैसे चलती है ये आपको समझना पड़ेगा। कंट्री ऐसे चलती है कि आपकी कंट्री के जो प्राइम मिनिस्टर है या फिर जितने भी सारे मेन लीडर्स है वो कंट्री के कौन से सेक्टर के बारे में क्या व्यू रखते हैं और कौन कंट्री को किसकी ज़्यादा ज़रूरत है, इसके ऊपर उस सेक्टर का फ्यूचर डिसाइड होता है। आपको एग्जांपल देता हूँ मैं, रफली आज की डेट में जितनी सारी कंपनीज है like T C S, Tata consultancy services हो गया या फिर इन्फोसिस हो गया, ये सारी कंपनीज पहले नहीं हुआ करती। नाइनटीन एटीज़ से पहले कुछ नहीं था, लेकिन जब कंप्यूटर आया और कंप्यूटर आने के बाद india में भी कंप्यूटर का बूम आना आने वाला था। उस टाइम पे इन्फोसिस जैसी कंपनीज इस्टेब्लिश हुआ करती थी, बहुत छोटी कंपनीज, और इन कंपनीज ने बूम देखा। और जैसे जैसे नाइन्टी, नाइनटीन नाइन्टी आया उसके बाद में इन कंपनीज में एक्सपोनेंशियल ग्रोथ होने लगी। 2000 के बाद बहुत ज़्यादा होने लगी। अनफॉर्चुनेटली two thousand eighteen, uh, two thousand eight को IT के ऊपर एक बहुत बड़ा क्राइसिस आया था। उस टाइम पे सब कुछ जॉब्स वगैरह लोगों की चली गई थी, लेकिन उसके बाद फिर से इन इंडस्ट्री ने पिछले दस बारह साल में रिकवर कर चुके हैं। तो ऐसा ही होता है कि कंट्रीज़ के प्राइम मिनिस्टर उस टाइम पे नाइनटीन नाइन्टीज़ में जो प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे nineteen ninety five, ninety two thousand के बीच में, उन सारे लोगों की पॉलिसीज़ IT sector के लिए अच्छी थी। लाइक IT sector आगे आने के लिए, IT sector में ग्रूमिंग करने के लिए उन लोगों ने पॉलिसीज़ अच्छी बनाई थी। इसी का रिजल्ट आज की डेट में Wipro, H C L Tech, T C S, Infosys, ये सारी कंपनीज है। तो ऐसे ही होता है कंट्री की ग्रूमिंग के लिए उस कंट्री के मेन लीडर्स का क्या क्या स्टेटमेंट्स है बहुत ज़्यादा मैटर करती है। इसलिए ये जो स्टेटमेंट्स है हम सब लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
नंबर थ्री थिंग इन्होंने जो, जो यहाँ पे कही है, इसको मैं आपको स्क्रीन के ऊपर आपको दिख रहा होगा यहाँ पे दोस्तों, यहाँ, यहाँ पे आपको स्क्रीनशॉट आ गया है। Today, many times more medicines are being produced in the country than in January and February. To increase the production, the help of a pharmaceutical companies is being sought in every way. We are fortunate that our country has such a strong pharma sector which makes very good and fast medicines, he added. अब देखो बहुत बड़ी बात है और आप सब लोग पढ़े लिखे हो तो आपको ये बात समझ में आई होगी कि pharmacy sector की हर जगह पे वाही वाही चल रही है। अब देखो आने वाले दिनों में आप लोगों के मन में जितने सारे डाउट्स होते हैं कि क्या फ्यूचर है, क्या ग्रोथ है, दो मुझे एक्चुअली कमेंट आई थी, आ, मुझे लगता है दो दिन पहले कमेंट आई थी जहाँ पे उन्होंने कहा था कि, आ, दस बारह लोग हैं मेरे बाजू के, वो लोग कहते हैं कि pharmacy sector में कुछ नहीं है, स्कोप नहीं है। तो उन सारे लोगों के लिए ये वीडियो है जो लोग आपको ऐसा बोलते हैं। तो ये था आज का वीडियो। वीडियो को एंड करूँ उससे पहले अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद हमारे इंस्टाग्राम के ऊपर आपने अभी तक फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ हमें इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों, ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।